सो आज का मुख्य विषय इब्रानी नौ का सत्ताईस पद।
इब्रानी नौ का सत्ताईस।
हाँ पढ़ो भाई।
इब्रानी इब्री
स्मृति दी पढ़िए।
इब्री
स्क्रीन पे पढ़ सकते हैं, स्क्रीन पे है।
इब्री इब्री
अच्छा।
जी मामा। मनुष्य के लिए एक बार मरना और उसके बाद न्याय का होना नियुक्त है।
सो मनुष्य के लिए कुछ चीजें फिक्स, इट इज फिक्स्ड लिखा है, नियुक्त है। एक बार मरना और उसके बाद न्याय, दो चीजें नियुक्त हैं। ओके, तो जन्म यदि है तो मरण भी है, ठीक है।
देख
अपन लाइफ एंड डेथ देख रहे हैं ना, तो आज इसी के पर हम लोग ध्यान लगाएँगे। मनुष्यों के लिए एक बार मरना और उसके बाद न्याय का होना नियुक्त है। तो इसके विषय में थोड़ा डिटेल आज हम लोग अध्ययन करेंगे। इसके विषय में बाइबल क्या-क्या बोलती है, पढ़ो। इब्रानी दो का चौदह और पंद्रह, यहीं से निकले थे हम लोग मुन्नी, पढ़ो।
जबकि लड़के मांस और लहू के भागी है तो वह आप भी उनके समान उनका सहभागी हो गया, ताकि मृत्यु के द्वारा उसे, जिसे मृत्यु पर शक्ति मिली थी, अर्थात शैतान को निकम्मा कर दे, और जितने मृत्यु के भय के मारे जीवन भर दासत्व में फंसे थे उन्हें छुड़ा ले।
तो पहली बात तो ये कि ये शैतान को मृत्यु पर शक्ति कब दिया उसने, कब मिला था, इसको ध्यान करेंगे कि ये शैतान को जिसे मृत्यु पर शक्ति मिली थी उसको निकम्मा किया उसने, ताकि जो लोग मृत्यु के डर से में जीते हैं, मृत्यु के भय के मारे जीवन भर जो फंसे रहते हैं उनको निकाले। तो आ, सबसे पहली बात, मृत्यु पर शक्ति उसको मिली थी, ये कैसे लिख दिया इब्रानी में, क्योंकि आ, उत्पत्ति तीन का चौदह पढ़ो।
तब यहोवा परमेश्वर ने सर्प से कहा, तूने जो यह किया है इसलिए तू सब घरेलू पशुओं और सब बनेले पशुओं से अधिक शापित है। तू पेट के बल चला करेगा और जीवन भर मिट्टी चाटता रहेगा।
उसने शैतान जो सांप के रूप में था उसको बोला तू पेट के बल चला करेगा और जीवन भर उसका एक सूत्री काम है, मिट्टी चाटेगा। मिट्टी किसको बोलती है बाइबल? भजन संहिता 103 का चौदह पढ़ो।
वो हमारी सृष्टि जानता है और उसको स्मरण रहता है कि मनुष्य मिट्टी ही है।
हाँ, तो हम लोग सोचते हैं कि मिट्टी मतलब वो जमीन का मिट्टी जो है उसको चाटेगा, पर बाइबल बताती है कि मृत्यु पर शक्ति उसको यहीं मिली थी। ये घोषणा किया था परमेश्वर ने, उसको जब श्राप दिया तो मनुष्य जो मिट्टी है उसको चाटेगा वो, और वो चाट देता है। मृत्यु इसलिए होती है। पर उसके विषय में ये कुछ लाइफ लाइन के बारे में उत्पत्ति पाँच अध्याय को पूरा पढ़ना, जन्म है तो मृत्यु है। क्या लिखा?
आदम की कुल अवस्था 930 वर्ष की हुई, तत्पश्चात वो मर गया।
तो पहले लोग 900, 800, 500 ऐसा जीते थे। उसके बाद भजन उत्पत्ति छः का तीन में क्या लिखा?
यहोवा ने कहा, मेरा आत्मा मनुष्य से सदा लो विवाद करता ना रहेगा, क्योंकि मनुष्य भी शरीर ही है। उसकी आयु 120 वर्ष की होगी।
120 वर्ष का उसने एक बाउंड्री लगाया, तो 800 900 नहीं 120। छह अध्याय में पाँच अध्याय तक उन लोग 500, 700, 900 साल जीते थे, पर उत्पत्ति छः में उसने बाउंड्री लगाया कि नहीं 120। और उसके बाद और आगे भजन संहिता नब्बे का दस पढ़िए।
हमारी आयु के वर्ष सत्तर तो होते हैं, और चाहे बल के कारण अस्सी वर्ष के भी हो जाए तो भी उनका घमंड केवल नष्ट और शोक ही शोक है।
तो मनुष्य की आयु जो है सत्तर अस्सी हो चाहे एक सौ बीस हो, लिखा है कि उनका घमंड केवल नष्ट और शोक ही शोक, केवल शोक रहता है। व्यवस्था विवरण तीस उसके उन्नीस में क्या लिखा?
मैंने जीवन और मरण, आशीष और शाप को तुम्हारे आगे रखा है, इसलिए तू जीवन ही को अपना ले कि तू और तेरा वंश दोनों जीवित रहे।
अभी इसको पढ़ के बताओ, is it a command और एडवाइस? ये आज्ञा है कि सलाह है?
समझते
सलाह सलाह।
जैसे जैसे परमेश्वर ने आदम और हवा को बोला था ये फल को नहीं खाना, तो वो आज्ञा थी कि सलाह थी?
सलाह।
आज्ञा थी।
ठीक है, उसने एक आज्ञा दिया था वहाँ पर, यहाँ सेम सिमिलर वे पे उसने बोला तुम्हारे सामने आशीष और श्राप दो चीजें हैं, तुम एक चीज को अपना लो बोल रहा है, जीवन को। जीवन क्या है? जीवन का मतलब हम लोग अध्ययन किए थे पिछली बार, ध्यान है किसको याद है? जीवन मतलब क्या?
अ, अब
अनंत जीवन।
जीवन, जीवन बोलने से क्या?
ईश्वर का ईश्वर का अ, साथ।
अनंत
हाँ, मतलब उसके संगति में रहना ये जीवन है।
टू बी विद
आदम और हवा मर गए का मतलब वो परमेश्वर की संगति से बाहर हो गए, ठीक है। तो आशीष और श्राप, जीवन और मरण का मतलब कि तू उसके संगति में बने रहना, वो तू जीवन ही को अपना ले का मतलब ये है कि तू यदि संगति में बने रहेगा तो तू और तेरा वंश दोनों जीवित रहेंगे। अब उनचास का नौ देखो भजन संहिता।
जी।
कोई ऐसा नहीं जो सदैव जीवित रहे और कब्र को ना देखे।
हाँ, कोई ऐसा मनुष्य दुनिया में नहीं है जो मरेगा नहीं, जो शारीरिक मृत्यु को प्राप्त नहीं करेगा। कब्र में शरीर जाता है, इसलिए लिखा है ऐसा नहीं जो सदैव जीवित रहे और कब्र को ना देखे। और आठ के आठ ब-, सभोपदेशक आठ इक्लीसियस, बुक ऑफ इक्लीसियस, उसका एट एंड एट क्या लिखा?
ऐसा कोई मनुष्य नहीं जिसका वश
ऐसा कोई मनुष्य नहीं जिसका
वश प्राण पर चले कि वो उसे निकलते समय रोक ले, और न कोई मृत्यु के दिन पर अधिकारी होता है।
हम्म, आगे किसी मनुष्य के हाथ में ये अधिकार नहीं है कि अपने प्राण को निकलते समय वो रोक ले। इवन डॉक्टर्स, मेडिकल साइंस सब फेल है। जब एक व्यक्ति का जाना होता है, आ, उसका जाना कैसे होता है, यहाँ इसका पूरा वर्णन है। इक्लीसियस ट्वेल्व वन टू सेवन, एक से सात तक पढ़ने में आएगा।
जी।
हाँ पढ़ो।
अपनी जवानी के दिनों में
इसको याद रखना, सारे जवान लोग हैं, अपनी जवानी के दिनों में अपने सृजनहार को स्मरण रख, मतलब उसकी संगति से दूर नहीं होना, चाहे कारण कुछ भी हो जाए।
नहीं।
ठीक है, इससे पहले कि
वे वर्ष आए, वर्ष होगा।
आगे,
इससे पहले कि विपत्ति के दिन और वे वर्ष आए जिनमें तू कहे कि मेरा मन इनमें।
हाँ, एक समय आता है जब परमेश्वर की संगति का इंटरेस्ट खत्म हो जाता है। क्यों? दुखी दुख चारों तरफ से, केवल दुख, शारीरिक कष्ट। अभी दीदी से पूछो उसका कष्ट कितना होते रहता है। ठीक है, एक समय आता है कि जब शरीर साथ नहीं देता, उम्र होती है तो दुनिया भर का समस्या परेशानी इसमें आता है। क्या लिखा? अ, फिर से पढ़ना।
इससे पहले कि विपत्ति के दिन और
नहीं नहीं, शुरू से। अपनी जवानी के दिनों में,
अपनी जवानी के दिनों में अपने सृजनहार को स्मरण रख।
हाँ भूलना नहीं, कुछ भी का हो जाए। आगे।
इससे पहले कि विपत्ति के दिन और वे वर्ष आए जिनमें तू कहे कि मेरा मन इनमें नहीं लगता।
हम्म।
इससे पहले कि सूर्य और प्रकाश और चंद्रमा और तारागण अंधेरे हो जाए और वर्षा ना होने के बादल फिर घिर जाए,
ये, ये रहेगा होमवर्क सबके लिए। इससे पहले कि सूर्य प्रकाश और तारागण अंधेरे हो जाएँ, वर्षा होने के बाद घिर जाएँ, फिर घिर जाएँ, ये क्या बोलना चाहता है इसको थोड़ा ध्यान करना। और आगे पढ़ो। उस समय,
उस समय घर के पहरुए कांपेंगे और बलवंत झुक जाएँगे।
हाँ,
और
ये, ये जो शरीर है ना, ये ऐसे जाता है धीरे धीरे। क्या लिखा है? सबसे पहली बात क्या होती है उस समय?
घर के पहरुए कांपेंगे।
पहरवे, घर के पहरवे किसको बोलते हैं मालूम है? दोनों हाथ। जब कोई म-, सिर पे कोई चीज गिरता है या कोई मारने के हाथ उठाता है तो सबसे पहले आपको सेव कौन करता है, पैर या हाथ?
हाँ।
घर के पैरवे। ये आ, एक काम करो, कई बार मैं एग्जाम दिया, एग्जाम्पल दिया करता हूँ, क्या मालूम है, कप की प्याली लेना हाथ में और ध्यान देना कप की प्याली कांप तो नहीं रही है। पैरवे कांपेंगे, कांपना शुरू होता है जब बुजुर्ग, जब आदमी ओवर एज में जाता है ना, तो धीरे धीरे हाथ में जो कमजोरी आती है उससे गिलास हिलता है, कप सीधे नहीं उठता, कांपते रहता है। आगे पढ़ो।
और बलवंत झुक जाएँगे
क- कमर झुक जाती है और
और पीसन हारियाँ थोड़ी रहने के कारण
दांत गिर जाते हैं और
और झरोखों में से देखने वालियाँ अंधी हो जाएँगी
अ, चश्मा लग जाता है और
और सड़क की ओर के किवाड़ बंद होंगे
हाँ, सुनाई कम देने लगता है और
और चक्की पीसने का शब्द धीमा होगा
हाँ, हार्ट बीट और स्लो होने लगता है।
और तड़के और तड़के चिड़िया बोलते ही एक उठ जाएगा।
हमेशा ध्यान करना, कभी-कभी मेडिकल रिपोर्ट आता है एक फेल हो गया, क्या-क्या इंटरनल ऑर्गन में दो-दो है, उसमें से एक फेल होने लगता है। और आगे
और तड़के चिड़िया बोलते ही एक उठ जाएगा और सब गाने वालियों का शब्द धीमा हो जाएगा।
हम्म। जब ये होने लगता है ना, तब आदमी को ध्यान आता है कि जवानी तो पूरा गंवा दिया, अब क्या लिखा है,
फिर जो ऊँचा हो उससे भय खाया जाएगा
तब भय आता है। आगे
और मार्ग में डरावनी वस्तुएँ मानी जाएँगी और बादाम बादाम का पेड़ फूलेगा और टिड्डी भी भारी लगेगी
हम्म। ये बादाम का पेड़ फूलेगा का मतलब क्या मालूम है? ये जो गैस का प्रॉब्लम है ना, ये वही है। और आगे
और भूख बढ़ाने वाला फल फिर काम ना देगा, क्यों?
भूख बढ़ाने वाला फल फिर काम नहीं देता, मतलब कुछ भी दवाई करो दवाई काम नहीं करना बंद कर देता है। और आगे
क्योंकि मनुष्य अपने घर के सदा क्योंकि मनुष्य अपने सदा के घर को जाएगा
हाँ, ये रूट है, ये सीधा सीधा लिखा हुआ है, ये रूट है, ऐसे जाता है आदमी। और आगे
और रोने पीटने वाले सड़क सड़क फिरेंगे।
हाँ, घर के सारे लोग दुखी हो जाते हैं कि अरे बीमार पड़ गया, देखो ठीक कोई दवाई काम नहीं। और आगे
उस समय चांदी का तार दो टुकड़े हो जाएगा और सोने का कटोरा टूटेगा और सोते के पास घड़ा फूटेगा और कुंड के पास रहट टूट जाएगा।
हम्म। ये सब होमवर्क रहेगा भाई, थोड़ा ध्यान करो, समझ में आ जाएगा। और आगे
जब मिट्टी ज्यों की त्यों मिट्टी में मिल जाएगी और आत्मा परमेश्वर के पास जिसने उसे दिया लौट जाएगी।
ये रूट है, ऐसे जाता है आदमी, ठीक है। नेचुरल डेथ ऐसे आता है, ठीक है। कुछ भी खाओ पियो, कुछ भी करो, दवाई काम नहीं आता। और ये मनुष्य का जो शरीर है वो ऐसे जाता है।
अब आगे क्या लिखा? यर्मिया बाईस का दस।
मरे हुओं के लिए मत रो, उनके लिए विलाप मत करो, उसी के लिए फूट फूट कर रो जो परदेश चला गया है, क्योंकि वह लौट कर अपनी जन्मभूमि को फिर कभी देखने न
ये बोलता है जो चले गए उनके लिए मत रो, जो जो है जिंदा है और परदेश चला गया। परदेश कौन चला गया था मालूम है? जरा याद तो करो।
उड़ाऊ पुत्र।
उड़ाऊ पुत्र, यस, प्रोडिगल सन। क्या लिखा है उसके बारे में? उसने अपने पिता से अपना हिस्सा मांगा और संसार में कुकर में अपनी सारी संपत्ति उड़ा दी। ठीक है, अपनी सारी, लूका पंद्रह अध्याय उसका कौन सा पद है देखो, निकाल के पढ़ो जरा। वो प्रोडिगल सन, उड़ाऊ पुत्र के बारे में, उसके लिए रो बोलता है कि जो परदेश चला, जो परमेश्वर की संगति से दूर, पिता की संगति से दूर हो गया, वो, वो फिर कभी देखने ना पाएगा। पर उड़ाऊ पुत्र तो आया, कैसे आया उसके बारे में पढ़ेंगे थोड़ा, पढ़ो।
ग्यारह से। फिर उसने कहा, किसी मनुष्य के दो पुत्र थे, उनमें से छुटके के पिता से
जो, जो जिनके पास पुत्रत्व है, तीन, तीन इसमें लॉस्ट थिंग्स का पैराबल है। पहला भेड़, दूसरा सिक्का, तीसरा ये दो पुत्र। तो कितनी भेड़ खो गई थी? सौ में एक।
एक।
सौ में एक बोलने से पिंकू बताओ कितना परसेंट?
एक परसेंट।
जो फॉलोअर्स हैं एक प्रतिशत लोग जंगल के समय में खो जाते हैं, जंगल में खो जाते हैं। और टेन परसेंट, दस में एक सिक्का घर के भीतर खो गया। पर फिफ्टी परसेंट जो पुत्र हैं वो परमेश्वर से, अपने पिता से आशीष ले रहे हैं, अपना हिस्सा लेके परमेश्वर की संगति, पिता की संगति से दूर चला गया और कुकर में उड़ा रहा है। अब पढ़ो उसको। किसी मनुष्य के दो पुत्र थे।
शुरू।
कौन सा चैप्टर में?
किसी के दो, अ, लूका पंद्रह उसका ग्यारह।
लूका पंद्रह का कौन सा पद है? तीसरा, ती, तीसरा दृष्टांत।
ग्यारह। ग्यारह।
हाँ पढ़ो।
फिर उस, अ, किसी मनुष्य के दो पुत्र थे, उनमें से छुटके ने पिता से कहा कि हे पिता,
हम्म। ये दो का मतलब है पुत्रत्व में जो फिफ्टी परसेंट, तो दो में से एक, मतलब फिफ्टी परसेंट लोग ये कर रहे हैं, विश्वासी लोग जो पिता है, पिता के पुत्र हैं, जो संतान है वो लोग। इसलिए इस विषय में ध्यान करना तुम लोग भी। क्या लिखा कि उसने अपना हिस्सा मांगा। हम लोग रोज प्रार्थना करते हैं ना, प्रभु हमको हमारा हिस्सा देता है, without any argument, without any कुछ, कुछ भी आ, प्रश्न बिना पूछे बिना हमको हमारा हिस्सा देता है। हम लोग प्रार्थना करके खाना खाते हैं ना, प्रभु बल शक्ति दे, तेरे नाम से खर्च हो। ऐसा हमेशा जो क्रिश्चियंस हैं उन लोग प्रार्थना करते हैं, पर बल शक्ति प्रभु देता है, उसको खर्च कहाँ करते हैं? ये कहाँ खर्च कर रहा था देखो।
जी। उसने उनमें से छुटके ने पिता से कहा, हे पिता, संपत्ति में से जो भाग मेरा हो वह मुझे दे दीजिए।
हाँ हाँ, मेरा भाग मुझे दे दे। आगे
उसने उनको अपनी संपत्ति बांट दी और बहुत दिन के बीते थे कि छुटका पुत्र सब कुछ इकट्ठा करके एक दूर देश को चला गया
दूर चला गया, पिता के घर को छोड़ के भाग गया। और
और वहां कुकर्म में अपनी संपत्ति उड़ा दी।
अब जो कुछ मिला था उसका नहीं था, उसके बाप का था, उसको कुकर में उड़ा दिया। और
जब वो सब कुछ खर्च कर चुका तो उस देश में बड़ा अकाल पड़ा और वो अकाल और वो कंगाल हो गया और वो उस देश के निवासियों में से एक के यहाँ जा पड़ा।
हम्म,
उसने उसे अपने खेतों में सुअर चराने के लिए भेजा और वो चाहता था कि उन फलियों से जिन्हें सुअर खाते थे अपना पेट भरे और उस
सुअरों की संगति में चला गया। बेटा जो है सुअरों के साथ जी रहा है। और आगे
और उसे कोई कुछ नहीं देता था।
हम्म।
जब वो अपने आपे में आया तब कहने लगा कि मेरे पिता के कितने ही मजदूरों को भोजन से अधिक रोटी मिलती है और मैं यहाँ भूखा मर रहा हूँ।
हम्म। जो पिता की संगति को छोड़ के भागेगा उसका ये हाल होता है। और आगे
मैं अब उठकर अपने पिता के पास जाऊंगा और उससे कहूंगा कि पिताजी, मैंने स्वर्ग के विरोध में और तेरी दृष्टि में पाप किया है। अब इस योग्य नहीं रहा कि तेरा पुत्र कहलाऊं, मुझे अपने एक मजदूर की नाई रख ले। तब वो उठकर अपने पिता के पास चला। वो अब
तो यहाँ पर लिखा है, देखो ध्यान करना, भेड़ को चरवाहा खोज रहा था, सिक्के को घर की मालकिन खोज रही थी, पर पुत्र को पिता खोजने नहीं आया। अपने आपे से उसको अपने आपे में आना पड़ा और उसने फील किया उसको कि मैं कहाँ पुत्र होने के बाद भी कहाँ पहुँच गया। और तब वो उठकर चला अपने से। तब वो इसलिए लिखा है यहाँ पर कि जो परदेश चला गया है, क्योंकि वह लौटकर अपनी जन्मभूमि को फिर कभी देखने ना पाएगा, जब तक कि उसके अंदर, अपने अंदर से ये गिल्टी उत्पन्न ना हो और मन फिरा उत्पन्न ना हो। ऐसा व्यक्ति जो है, जो दूर चला गया अपनी, अपना हिस्सा लेकर, वो वापस नहीं आ सकता जब तक अपने आपे में ना आएगा। ठीक है, तो इस बात को याद रखना। अब दूसरा शमूएल चौदह का चौदह पढ़ो।
को तो मरना ही है और भूमि पर गिरे हुए जल के समान ठहरेंगे।
फिर जो उठाया नहीं जाता तो भी परमेश्वर प्राण नहीं लेता, वरन ऐसी युक्ति करता है कि निकाला हुआ उसके पास से निकाला हुआ ना रहे।
ये परमेश्वर हमारा ऐसा परमेश्वर है, बोलता है प्राण वो नहीं लेता, बल्कि उपाय करता है, युक्ति करता है कि एक निकाला हुआ व्यक्ति फिर से उसके पास आ जाए। कैसे युक्ति करता है? पढ़ो दानियल बारह उसका दो पद।
और जो भूमि के नीचे सोए रहेंगे उनमें से बहुत से लोग जाग उठेंगे, कितने तो सदा के जीवन के लिए और कितने अपनी नाम धराई और सदा तक अनंत घिनौने ठहरने के लिए।
तो लिखा है कि परमेश्वर का जो उपाय है, जो मर गए, जो सो रहे हैं, वो फिर से जाग उठेंगे।
अत्यंत घिनौने।
और दोनों चाहे कितने जो हैं, जो सदा के जीवन के लिए, कितने अपनी नाम धराई के लिए। और तब ये होगा कैसे? यूहन्ना पाँच में हमारे प्रभु ने बोला था, पढ़ो अट्ठाईस और उनतीस।
इससे अचंभा मत करो, क्योंकि वो समय आता है कि जितने कब्रों में है उनका शब्द सुनकर निकलेंगे। जिन्होंने भलाई की है वे जीवन के पुनरुत्थान के लिए जी उठेंगे, और जिन्होंने बुराई की है वे दंड के पुनरुत्थान के लिए जी उठेंगे।
तो भलाई करते हुए अपने आप को उसके हाथ में सौंप दे, ऐसा लिखा है। सो इस बात को ध्यान रखना, जिन्होंने भलाई की है वे जीवन के पुनरुत्थान के लिए जी उठेंगे। और कैसे उठेंगे? जो उसका शब्द सुनेंगे। मरकुस पाँच में एक उदाहरण है, पढ़ो उनतालीस पद।
तब उसने भीतर जाकर उससे कहा, तुम क्यों हल्ला मचाते और रोते हो? लड़की मरी नहीं परंतु सो रही है।
ये कौन लड़की थी, किसी को याद है? याईर की बेटी, याईर की बेटी।
तबीता। याईर की बेटी तबीता।
हाँ ठीक है। तो यीशु ने बोला था, तुम लोग क्यों हल्ला मचाते हो, रोते हो, लड़की मरी नहीं पर सो रही है। और अंदर जाके जो उसने किया वही एक जगह और किया। यूहन्ना ग्यारह उसके ग्यारह पद में पढ़ो।
उसने ये बातें कही और इसके बाद उनसे कहने लगा कि हमारा मित्र लाजर सो गया है, परंतु मैं उसे जगाने जाता हूँ।
तो ये जो आ, सो रहा था उसको उसने क्या किया जगाने के लिए? जो मर गया था, सड़ गया बोल रहा था, बोल रही थी मार्था, उसको क्या किया उसने? ऊँचे शब्द से आवाज दिया। तो जिन लोग उसका वचन सुनेंगे वो जी उठेंगे। तो जी उठने के लिए क्या जरूरी है? उसका सुनने, उसके वचन को सुनने का आदत होना चाहिए।
अब पहला थिस्सलुनीके चार उसका तेरह पढ़ो।
हे भाइयों, हम नहीं चाहते कि तुम उनके विषय में सोते जो सोते हैं अज्ञान रहो। ऐसा ना हो कि तुम औरों की नाई शोक करो जिन्हें आशा नहीं।
हम्म, जिन्होंने परमेश्वर के साथ संगति रखी थी और सो गए, जो देह खो दिए हैं, उसके विषय में तुम शोक मत करो बोला, जिनको कोई आशा नहीं है। आ, गिनती तेईस का दस पढ़ो।
याकूब के धूली के याकूब के धूली के किनके को कौन गिन सकता है? वह इस्राएल की चौथाई की गिनती कौन ले सकता है? सौभाग्य यदि मेरी मृत्यु धर्मियों की सी और मेरा अंत भी उन्हीं के समान हो।
धर्मियों की इसी मृत्यु हो तो ये सौभाग्य है बोला। और क्यों ये बोल रहा था? यशायाह संतावन उसका एक और दो पढ़ो।
धर्मी जन नाश होता है और कोई इस बात की चिंता नहीं करता।
हम्म।
भक्त मनुष्य उठा लिए जाते हैं परंतु कोई नहीं सोचता। धर्मी जन इसलिए उठा लिया गया कि आने वाली आपत्ति से बच जाए। वो शांति को पहुँचता है, जो सीधी चाल चलता है वो अपनी खाट पर विश्राम करता है।
तो जो नेचुरल डेथ होती है उनके लिए ये बात बोला। और जिनको शैतान चाट देता है, जिसको जिस मिट्टी को शैतान ने चाट दिया, जिसका देह खत्म हो गया, उनके लिए और दूसरी बात है। तो आज इसी बात को याद रखना, धर्मी जन, धर्मी कौन होता है? जो प्रभु की संगति में रहता है और जो स्थिर रहकर सुकर्म में जीवन बिताता है। रोमी दो अध्याय को पढ़ लेना, छः और सात। रोमी दो का छः और सात एक बार पढ़ो जरा।
वो हर एक को उसके कामों के अनुसार बदला देगा। जो सुकर्म में स्थिर रहकर महिमा और आदर और अमरता की खोज में है।
जो सुकर्म में स्थिर रहकर, एक जन के बारे में देखा हमने, कुकर्म में अपनी संपत्ति उड़ा दी, जो कुछ प्रभु ने दिया उसको कुकर्म में उड़ा दिया। तुम अपने अपने विषय में ध्यान करो कि तुमको जो कुछ प्रभु ने दिया है, जो सेटलमेंट दिया, उसमें से तुम कुकर्म में लगे हो कि सुकर्म। किसको सुकर्म बोलते हैं, किसको कुकर्म बोलते हैं। इसने जाकर भोग विलास में उड़ा दिया था अपना जो हिस्सा था उसको। और इसलिए इस विषय को ध्यान रखना कि जो लोग सुकर्म में स्थिर रहकर अमरता, क्या लिखा आगे,
जो कुकर्म में स्थिर रहकर महिमा और आद जो सुकर्म में स्थिर रहकर महिमा और आदर और अमरता की खोज में है, उन्हें अनंत जीवन देगा।
हम्म। जो अमरता की खोज में रहते हैं, जो उसके पीछे लगे रहते हैं, उनको आनंद जीवन देगा। और
पर जो विवादी हैं और सत्य को नहीं मानते,
पर बहुत सारे लोग हैं जो केवल विवाद करते हैं, केवल आर्गुमेंट करते हैं, सत्य को नहीं मानते। और
वरन अधर्म को मानते हैं, उन पर क्रोध और कोप भड़ पड़ेगा।
हम्म तो इन बातों को मनन करना, ध्यान करना, उसके बाद अगली क्लास में इसके बाद की बातों पर ध्यान करेंगे।
और क्ले।
ठीक है, आज इतना ध्यान करना कि मृत्यु का कॉज क्या है और कैसे मृत्यु होती है, कैसे आती है। स्लोली एक व्यक्ति धीरे धीरे सदा के घर को जाता है, सभोपदेशक बारह के अनुसार। सो इस बात को ध्यान रखना, एक दूसरे को चिताओ, सिखाओ, जो अपने आसपास लोग हैं सबको ध्यान कराओ। जब अपने जवानी के दिनों में वो अपने सृजनहार को स्मरण रखना जरूरी है, क्योंकि जब एक व्यक्ति बुजुर्ग होता है, जब ओवर एज होता है, तो उसके जीवन में जो समस्या बढ़ती है एक वन बाय वन, कैसे वीकनेस डेवलप होता है, कैसे कमर झुकता है, तो कैसे हाथ कांपने लगते हैं, कैसे कैसे एक व्यक्ति वो जाता है अंतिम द्वार तक, ये सारा चीज़ लिखित में है हमारे पास। तो एक बार फिर से हम लोग धन्यवाद देंगे प्रभु को आज के लिए, आज के इस अध्ययन के लिए प्रभु ने सहायता किया। और I will request again Uttam, Uttam तुम प्रार्थना करो।
आइए प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद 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 प्रेमी परमेश्वर प्रभु जी, धन्यवाद देता हूँ आज के इस सुंदर समय के लिए प्रभु जी, धन्यवाद देता हूँ जबकि आपने हमें मौका दिया कि हम सब एकत्रित होकर प्रभु जी आपके चरणों में आने पाए, आपको धन्यवाद देने पाए, आपकी महिमा स्तुति प्रशंसा गौरव करने पाए। धन्यवाद देता हूँ प्रभु जी कि एक बार फिर से प्रभु जी आपने मौका दिया कि हम सब आपके वचन के अंतर्गत प्रभु जी आने पाए हैं। और प्रभु जी धन्यवाद देता हूँ कि आपने मामा को सुरक्षित संभाल कर रखा है प्रभु जी, उनकी तबीयत ठीक रखी है प्रभु जी, और हर बात में उन्हें आशीष और शक्ति प्रदान किया, इसके धन्यवाद देता हूँ प्रभु जी कि आपने उन्हें फिर से प्रभु जी हम सबों के बीच में एकत्रित किया है कि वो प्रभु जी आपके वचनों को जो गंभीर और गूढ़ बातें हैं प्रभु जी, उनको हम सबों के सामने प्रभु जी अच्छे से बता सके प्रभु जी। और इस प्रकार से प्रभु जी हम सब प्रभु जी आपके उन वचनों को जो कि हमारे अंदर तक प्रभु जी कार्य करते हैं प्रभु जी, सबको आने का मौका दिया, समझने का मौका दिया प्रभु जी। परिवार के प्रत्येक जन को प्रभु जी आपने एकत्रित किया कि हम सब प्रभु जी आपके साथ साथ चलने वाले हो सके प्रभु जी।
धन्यवाद देता हूँ प्रभु जी आपके उस प्रतिज्ञा के लिए कि आपने अपने वचन में कहा है कि जब दो या तीन जन मेरे नाम से एकत्रित होते हैं मैं वहाँ उपस्थित होता हूँ प्रभु जी, और हम विश्वास करते हैं प्रभु जी कि आपकी उपस्थिति हमारे बीच में है प्रभु जी, और आप उपस्थित होकर प्रभु जी उन असंभव कार्यों को करते हैं प्रभु जी जो प्रभु जी हमारे लिए संभव नहीं है प्रभु जी। और प्रभु जी इस बात की हम लोग दुआ करते हैं और प्रभु जी प्रार्थना करते हैं प्रभु जी मामा जी, मामा के लिए, शेखर मामा के लिए प्रभु जी कि आप उन्हें शक्ति दीजिए, बल दीजिए प्रभु जी, ताकि वो इसी तरह से प्रभु जी आपके इन वचनों को प्रभु जी प्रत्येक लोगों के बीच में प्रभु जी पहुंचा सके, ताकि आपके नाम की महिमा, स्तुति, प्रशंसा, बड़ाई होने पाए प्रभु जी। और जितने लोग प्रभु जी जो अभी आपसे दूर है प्रभु जी और आपके वचन से दूर है प्रभु जी, उन सबों तक ये वचन पहुंचने पाए प्रभु जी, ताकि सब लोग प्रभु जी आपको जानने वाले हो सके प्रभु जी, और आपके साम्राज्य की वृद्धि इसी प्रकार होने पाए प्रभु जी। धन्यवाद देता हूँ प्रभु जी, जबकि अभी हमने वचन में सुना है प्रभु जी कि ओल्ड एज होने पर कैसे क्या प्रक्रिया है प्रभु जी, इन बातों को हम लोग जानते हैं प्रभु जी, और प्रभु जी आप और अच्छे से क्लैरिफाई किए, इसके धन्यवाद देता हूँ प्रभु जी। प्रार्थना करता हूँ प्रभु जी मम्मी के लिए और शेखर मामा के लिए, दोनों ही जन प्रभु जी को प्रभु जी आपने शक्ति दिया है, ताकत दिया है, हिम्मत दिया है प्रभु जी, और सबसे बड़ी बात है प्रभु जी आपका अनुग्रह उनके साथ है, इसलिए आपको धन्यवाद देता हूँ। हम सबों के साथ साथ भी आप हैं प्रभु जी, इसलिए धन्यवाद देता हूँ। भाई बहनों को प्रभु जी आपने संभाल कर रखा है, बच्चों लोगों को संभाल कर रखा है, और सबसे बड़ी बात है प्रभु जी पूरे कलीसिया को प्रभु जी जो शेखर मामा की कलीसिया है उसको भी आपने संभाल कर रखा है। मौका दीजिए प्रभु जी कि फिर से वो सारी फिर से वो जूम मीटिंग फिर से पूरी हो सके प्रभु जी, जबकि पूरे ग्रुप की मीटिंग चलती है प्रभु जी। शेखर मामा को फिर से प्रभु जी वो सामर्थ्य शक्ति दीजिए प्रभु जी। अंतिम में प्रभु जी जब हम सब फिर से अगले सप्ताह के लिए तैयारी के मिलते हैं प्रभु जी, आप हमारे तब तक हमारे साथ बने रहिए, पूरे सप्ताह आपकी उपस्थिति हमारे बीच में बनी रहे प्रभु जी। सारी बातों को आपके हाथ में देते हुए इस विनती को यीशु मसीह के नाम से मांग लेता हूँ, आमीन।
आमीन आमीन। तो गॉड ब्लेस you all, सबको प्रभु आशीष दे। और any question if you will get, WhatsApp में मैसेज कर देना, तो अगली बार के लिए कोई यदि विषय नहीं समझ में आया तो उसको डील कर लेंगे। तो आ, उत्तम मुझको तुम कल कॉल करना,
ठीक है मामा,
और फिर से अपन वो अपना जो ग्लोबल बाइबल स्टडी उसको शुरू करेंगे, तो उसके लिए अपन बात कर लेते कल, ठीक है?
ठीक है मामा।
कल कल फोन करना मेरे को।
अ, कितने बजे कर लूँ आप जब फ्री होंगे?
तुम कब, तुम्हारा ड्यूटी कहाँ चल रहा है भाई?
कल संडे है।
अच्छा, कल तो संडे है, तो कल सुबह तो तुम चर्च जाओगे,
हाँ हाँ।
आओगे कब?
बारह बजे के बाद फ्री रहूँगा।
तो मैं एक बजे करता हूँ तुमको।
हम्म हम्म हम्म।
एक डेढ़ बजे, एक, एक से दो के बीच करूँगा।
एक पहले भी कर सकते हैं दिन में तो बारह बजे भी कर सकता हूँ बारह बजे।
चलो ठीक है ना, मैं कर लूँगा।
ठीक है।
ओके ओके, बाय सबको, good night and again Ranju good morning,
shalom.
Good night.
have a nice day.
<laughs>
Shalom मामा।
चलो चलो।
Shalom.
Hello मामा।
चलो। चलो।